यह तो हम शुरू करते हैं, आप लोगे को बाता है कि जो रोटेशनल इनर्जी है किसी भी मालेक्यूल के लिए उसका एक्सप्रेशन आप लोगों के पास है। यह एक्स्प्रेशन आप लोग के पास एक्सप्रेशन है कि यह एक्सप्रेशन है रोटेशनल इनर्जी का आप लोग के पास यहां पर यह आई है यह आपके पास है moment of inertia और यह आई है यह आपके पास moment of inertia along bond axis है या perpendicular to the bond axis है इसके बारे में decide हो चुका है हमारे पास यह ib या ic है जब भी जूल में energy दी गई हो और cm inverse में convert करना हो तो hc पर divide करते हैं हमेशा यह याद रखें जब भी जूल में energy दी गई है और आप लोग उसको convert करना चाहते है जूल में energy आपके पास दी गई है और आप उसको convert करना चाहते है cm inverse में तो आप लोग hc पर divide करेंग तो यही हमने यहां किया है उसके वजाए यह है जो आप लोगे पास microwave और infinite spectroscopy है उसमें इनर्जी जो है वो centimeter inverse से ही ही इनर्जी का unit जो है वो इस्तमाल करते हैं centimeter inverse तो इसलिए यहां यह जून वाले जो इनर्जी है उसको convert करते हैं जब centimeter inverse में तो आप लोगे पास आप लोगे पास यह expression बनता है यहां i c यह जो c यहां ऐसे लग रहा है जैसे यहां नीचे लिखा है subscribe में यह subscribe में लिखा हुआ यह आप लोगों के पास multiply हो रहा है जब हमने h c पे divide किया इदर भी h c पे divide किया और यहां भी h c पे divide किया तो यहां यह जो e था ना यह e था जब इसको h c पे divide किया हमने यह epsilon j में चेंज हो गया जिसके unit जो है वो स्किमेटर इंवर्स है यहां h c था एक एक हैंज सिकेंटर यहां पर c आगए यह आपने पास सेंटिमेटर इनवर्स के unit और यह इनर्दी के unit जो हम इस्तमाल करेंगे आगे जाके यहां पर यह जो i है यह i b है यह i c है जो मर्जी आप लोग इसको समझेंगे अगर हम मालेक्यून का नाम ले ले तो यह चीज जो है यह constant हो जाती है एक चोरेट आइसके यह constant हमारे पास हो जाती है तर आपका माइक आप हो गया है जी मैं आप लोगों से यह कह रहा हूँ कि आपके पास यह जो चीज है यह आप लोगों के पास constant है अगर हम मालेक्यून का नाम ले जब किसी मालेक्यून को हम डिफाइन करनें suppose hcl है तो उसके लिए moment आप इनरिशा भी constant होता है जो आपको बता है mu r से कह रहा है यहां पे μू जो है आप लोगों के पास यहां पे आप लोगों के पास μू जो है यह आपके पास reduced मेस है और r यह आप लोगों के पास heureओ बान्ड लेंध यह चीज değil constant हो जाती है और इस constant को यह जो चीज constant हुई है यह इसको इस constant को नाम दिते हैं rotational constant जिसको B कहते हैं तो B की value constant होती है किसी भी molecule के लिए किसी भी molecule के लिए बी की value जो है वो आप लोगे के पास constant होती है कारपन मौन उक्साइड के लिए इसकी value और है एच सिल के लिए इसकी value और है तो याद रखेंगे जो expression हमारे पास आप लिए यह लिखा है यह आप लोगे पास die atomic molecule के लिए किसी भी molecule के लिए यह जो फैर्टर है इसकी value constant होती है और इसको कहते है रोटेशनल constant यह इसको भी कहते है यहां पर आई जो है यह आई बी है यह आई सी है यह rotation है perpendicular to the axis यह main axis के long जो है यह वो rotation नहीं है यह देखें आई भी यहाँ यह जो है जो रोटेशनल constant है इसकी value जो है आपको बताए 0,1,2 हो सकती है अगर एक माली कुल stationary है बिलकुर उसके लिए यह की value 0 है आईस्ता इस्ता rotate का रहा है उसके लिए यह की value 1 है अगर कुल माली कुल ठोड़ा पेज से rotate का रहा है उसके अब यहाँ पर यह आगया epsilon j is equal to bj into j plus 1 यह आपके पास आगया किसी भी माली कुल के लिए आप लोगों के पास किसी भी माली कुल के लिए यह expression है किसी भी rotational level की energy calculate करने का expression यह आप हम rotational energy माली कुछ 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 माली की rotational energy मालूम करेंगे आपको पता है जे की value 0 होती है आपको जो उपर expression लिखा है bj into j plus 1 जे की जगह 0 put करें आप लोगों जब आप लोगों जे की जगह वहां पर 0 put करेंगे तो आप लोगों के पास इस में जे की वज़ए जो आपके पास expression उपर आपने देख का है इस expression में आप जे की जगह 0 put करें यहां यही expression साथ चलता जाए जिरो आगया यहां 0 plus 1 तो यह सारा यह क्या बनेगा यहां 0 plus 1 into 0 तो यह आपके पास 0 जिरो यहां 0 यहां 0 तो यह जी जे जंगा 1 152 यह जो मना के टूब ten ए जाएक मैशा ब्यारें यह की जिर्वह वर्लब करें आपके पास वेलडी आ इंच-धिवाय। लोग दो किसी भी मालिकूल यह दो सब्सक्राइब आपके पास कोई भी मालेकूल है उसके लिए यह 0 है यह 2B है यह 6B है यह 12B है यह 20B है यह 30B है अगर आप लोग यह कहें कि आप लुग मुद इस बात की समय नहीं है कि यह 0 का है 2B का है 6B का है है याद रखिए जे upon लेखियर हां यह 1 जोह इसके पास 0 इनर्डी यह ग्यादरी का नेख justice को स्कुर्ली नलीग है मॽद आइसता हिस्था रूस्टेट करने के यूनिट का उड़ा है पाने यह 2혁 जलुव है to वह agora की लूचेशनल डेसाईarpट और पर सकते हैं हम उस molecule virutational frequency कैसे find कर सके हैं Suppose आप देखना चाहते हैं एक molecule पहले rotational level में कितनी बार रोटेट कर रहे हैं तो आप देखेगोगपास भी यह आपके पास क्या होता है ब सूरे लेवल ने जो तरजी है वो आपके पास 2B है अब किसी भी मालेकूल के लिए जो आपके पास B है ये constant होता है किसी भी मालेकूल के लिए B जो है ये constant होता है आप किसी भी मालेकूल के लिए B की value फूट करें आप लोगों के पास carbon monoxide के लिए B की value 1.9 है तो जब आप B को 1.9 से मल्टिप्लाई करेगी आप लोग B को 1.9 से मल्टिप्लाई करेगी आपके पास टोटल जो है वो कितना आगया 3.8 3.8 सेंटीमीटर इनवर्स क्या कोई ऐसा फार्मूला भी है जो फ्रीक्वेंसी को रिलेट करता है वेव नंबर से ये वेव नंबर आप के पास आए कोई ऐसा फार्मूला भी है जो फ्रीक्वेंसी को इससे रिलेट करता है तो हमको फार्मूला निकाल लेते हैं आप लोगों को पता है इसी तरह यहां से नियू क्या निकलेगा यह आपके पास निकलेगा इबाई एच जो भी कोई इनर्जी है उसको आप एच पे डिवाइड करें जो भी कोई इनर्जी है लेकिन यह इनर्जी तो जूल में होगी हमारे पास यह कुछ दिया गया है यह तो सैंटीमिटर इनवर्स में है अब जूरत यह है कि यह और जो सैंटीमिटर इनवर्स है उ तो क्या करते हैं तर एच सी से डिवाइड करते हैं अब यहां आप क्या करेंगे यह जो आपके पास जो इनर्दी यह सेंटीमेटर इंवर्स वाली इनर्दी लेना चाहते हैं तो याद रखें अब यहां पे आप लोग यह जो इनर्दी आपके अपास दी गई है इसको आप ए एच सी से multiply दरे divided by H यहां clear नाई नहीं हमें एच सी पे यह अब यहां पर इस E को ही को ही पर डिवाइड करना है ही पर डिवाइड करें हैं लोग एक है पहले लिखा हुआ है एक है चार आगया तो अब लोग तो इस तरह यह जो इनर्जी की वैलियो है, यह इनर्जी की वैलियो आप लोग यहां पुट करके, यह इस पहले इनर्जी की इस वैलियो को आप लोग कनवर्ट करेंगे, जूल में और वो जूल पर यहां पुट कर देंगे, मुझे आप लोग को यहां पुट कर देंगे, देखें, स्पो हम लोग एच सी से इसको मल्किप्लाइब करेंगी जब जूल को सेंटिमेटर इंवर्स में चेंज करना हो ऐच सी करेंगे होग है जो भी आपके पास 3.8 आया है, इसको आप हC से तक कौ स्क्टेन्ट है और सी विलाउस्टी अब हमाइट है जब आप लोग उससे multiply करेंगे तो आप लोग पास जो भी energy यहां पे आएगी वो जूल में आएगी वो energy यहां पुट करें और H पे divide करें तो आपको आज आएगा कार्बन मून उक्साइड का माले जूल अपने पहले rotational level में एक सेकंड में कितनी बार протेट कर रहे तो आप लूग यहां यह जो भी energy लेवर दिये गए हैं इससे आप लूग निकाल सकते हैं अगर आप लोग निकालना चाहाएं तो आप लोग निकाल सकते हैं कि एक माले कूल जो है एक सेकंड में कितनी बार rotate कर रहा है यहां पे stationary है मालेग Bash Blue rotate कर रही नहीं रहा यहां पे मालेगवel आष्टा इसताında rotate कर रहा है आप लोग निकाल सकते हैं कि Carbon Moon operates my ответ क स्यकंड में कितनी बार rotate कर रहा है उसका तरीका मैंने आप लोग कि यह बताया है उसका तरीका है कि बी की वैलियो तो फिक्स है, कार्बन मॉनोक्साइड के लिए 1.9 है, 1.9 को 2 से मुलिटिपलाई करें, 3.8 आ गया, अब इस 3.8 को अगर जूल में कनवर्ट करना चाहते हैं, तो आप लोग H-C से मुल्टिपलाई करेंगे, फ्लैक्स कॉंस्टेंट और विलस्टी अप्लाई से, वो जूल में आ गया, और जब एक दफा वो जूल में आ जाए, आप उसको फिर H पे डिवाइड करेंगे, जब आप उसको H पे डिवाइड करेंगे, जो भी इनर्जी जूल में आएगी, तो आपके पास आए जाएगे फ्रिक्वंसी के एक सेक्म मालेकू कितनी बारुटेट करना है, उसका तरीकाई है, जो भी यहाँ पे आप लोगों के पास इसका आंसर आए, अब उसको C से मिल्टिप्लाई करना है, विलास्टी अफ लाइड से, तो डिरेक्टली आपके पास आ जाएगा, यह मालेकूल एक सेक्ड में कितनी बारुटेट करना है, यह मालेकूल एक सेक्ड करना से कितना अंसर आता है, 11.something, सपोज आपके पास 11.4 आ गया, यह 11.4 सेंटीमिटर इन्वर्स है, अब इसको बर फ्रिक्वंसी में जेंज करना चाहते हैं, कि एक सेक्ड में कितनी बारुटेट करेगा, आप इसको विलास्टी अफ लाइड से मुल्टिप्लाई करेगा, कि अफ जुआ करें, छिक्विलास्टी अब लाइड प्रि मुल्टिप्लाई य कृओं कि यह 10210 में में डारुटेचमां करेगा, इसको लिए 3 मुल्टिप्लाई करेगा, ना सेंटीमिटर इन्वर्स हैं, शिरह उपे जाएगा, आप इस से मुल्टिप्लाई करेगा, झाग सब्सक्राइब पिंद Nepaldela ऌल सब्सक्राइब म歌rijो में किपने ब bonberry घोचंपना तरे इसकोपार सब्सक्राइब घंड आपकंटेश ितनी रूटेशन पर सर किने रोटेशन पर सैट እे इतने रूटेशन पर सीच यहां पे आप दीपलाइजन लॉटेशन इस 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 नियकिल चाहिए ननीर सफ कि रगए मड़ा से पर दीपलाईज मडभन तरहे हैं 2 into 1.3.8, 3.8 multiplied by 10 to 10, 3.8 means 4, 4 into 3, तो यह बनता है 12 multiplied by 10 to 10, 12 multiplied by 10 to 10, rotation per second, तो देख लेख लेख एक कार्बन मुनुक्साइड कमा लेकूर, एक सेक्ड में कितनी बारोटेश करते हैं, आप लोगों को बात की समझ आई यह नहीं है, यह सर्, खोज हम HCL के मालेकूल क्वी फाइंडी करना चाहते हैं, कि मालेकूल एक सेक्ड में कितनी बारोटेट करता है, HCL के लिए, याद रखें, HCL जो है, यह आपके पास HCL है, यह रोटेट कर रहा है, इस बॉंड एकसेज के नजबी, हमारे जिम्हें यह कास्क है कि हम बत अप्रेट करता है, जब आपने दूसरे रोटेशनल लेवल में हैं, तीसरे में हम यह देख में जाते हैं, HCL के लिए जो B की वैली होती है, यह होती है 1.8, याद रहे हैं, 1.8 सेंटीमिटर इंवर्स है, कार्बन मॉनोसाइड के यह वैली 1.9 होती है, HCL के लिए 1.8, अब स 2, multiplied by 1.8, आपके पास कितना आगया, 1.8 और 2 के मुल्किप्लाई करने से कितना आगया, 3.6, लेकिन यह जो आपके पास आंसर आया है, 3.6 सेंटीमिटर इंवर्स, यह आंसर आपके पास जो है, वो सेंटीमिटर इंवर्स में, लेकिन आपने भी करना है, रोटेशन पर सेंड आप इसको C से मुल्टिप्लाई करने, 3.6 into velocity of light, कितनी velocity of light है जी, 3 multiplied by 10 to, 3 multiplied by 10 to, 10, आप मुल्टिप्लाई करने, 3.6 into 3, यह आपके पास आगया, यह 11, 7, 11 multiply with 10 to 10 rotation per second, पहले stationary है, दूसरे rotational level में जाने के लिए इतनी बार rotate करेगा, अब यहाँ पर यह निकालना चाहते हैं, यहाँ इस level में, दूसरे पहले में, पहले में इतनी बार rotate करेगा, एक second, दूसरे में यहाँ देखना चाहते हैं, कितनी बार rotate करेगा, इसमें चिर्ट को 1.8 से इतना इतना करें, कि दियेगा कोई बनदा, चिर्ट को 1.8 से, इतना बने हैं, करें, 10.8 लेकिन यह कम अच्छा 10.8 अच्छा 10.8 आप उसको हम चेंज करना चाहते हैं रूटेशन पर सेकंड में तो कैसे करेंगे यह जो हमारे पास आया है यह जे इसकोल टू जो है वो निकालना चाहते हैं तो C से मुल्टिप्लाइ करें अब 10 को जब मुल्टिप्लाइ करेंगे 10.8 को जब 3 से मुल्टिप्लाइ करेंगे यह बनेगा 32 32.4 यह बनेगा 32.4 इन टू 10 रेस पर 10 इतने रूटेशन पर सेकंड याद रखेंगे एच्छी अलका माली की हो जोगे यहां स्टेशनरी है यहां 11 multiplied with 10 to 10 rotation per second यहां 32 3 multiplied with 10 to 10 rotation per second अगर हम यहां मलूम करना चाहते हैं कैसे करेंगे 12B, यहां कैसे करेंगे यह J is equal to 1 है यहां J is equal to 2 जो है इसमें हम घ्कतर है यह J is equal to 2 है इसमें बतायां जी, next में कैसे करेंगे सब B की value को 12 से multiply करेंगे 12 multiply by 1.8 आ गया 21.6 फिर उसको multiply करेंगे 3 multiply 10 to 10 यह है 64.8 जब J की value जो है वो 3 है जब J की value आपके पास 3 हो तो आपके पास molecule एक सेट में rotate करेगा 64.8 इन्टू 10 raised to part 10 second inverse यहां second inverse इस तरह आप लोग किसी भी molecule के बारे में निकाल सकते हैं कि वो zero rotational level में कितना rotate कर रहे है यहां कितना rotate कर रहे है यहां कितना rotate कर रहे है यहां कितना rotate कर रहे है एक second आप लोग असानी से यह निकाल सकते है अब एक आप अब बात मुझे पदाए सपोज एक मालिकुल स्टेशनरी है और हम उसको पहले रोटेशनल लेवल में लेके जाना चाहते हैं हम उसको कितनी इनर्जी देंगे कि हम उसको इतनी इनर्जी देंगे कि वो इतनी स्पीड से रूटेट करना शुरू करते याद रखें 11 मुल्टिप्लाइट में 10 to 10 अगर ऐसे थोड़ी कम इनर्जी दी तो उपर वाले लेवल में रूटेट में मतलब वो तेज से रूटेट करना शुरू नहीं करेंगा वो कह पड़ेंगे या देकिक यह उल्पन करता यह मापके पास स्टेशनरी है और आप लूग कि अनर्जी नहीं पड़ीगा ऑदफूना शुरू करते हैं तो पिटना रूटेट करना शुरू करते हो वो वो बेड़ करना शुरू करते रिखाने मल्टि प्लाइट विट 10 to चाहते हैं आहिए कि आपने इनर्जी प्रवाइड की मालरी को इसनी इनर्जी इसनी आपनी पधिनके बडिक्न ने लेों को आपको 22.4 cm एव हैं वह आप लोगों को इनर्जी देना पड़ी बात की समझ साहिए या नहीं आई आप वालू का रहे हैं ना यह सर यह आपको इनर्जी प्रोवाइड करना पड़े हैं यह उसमा लिकूल को इतनी स्पीड से रूटेट कर वाए अब आगे चलते हैं अब हम इनर्जी दिख रहे हैं यहां से कोई प्वेस्टन है आप लोगूं का यह सर सर हमने पढ़ा थी कि कोई भी किसी भी बॉडी को सपीड औफ लाइट से मूव ने करवा सकते तो सर इधर हम लोग कैसे मालीकूल इतना सपीड से रूटेट कर रहे हम नहीं करवा रहे हमारी क्या जूरत हैं आप लोग माइक्रोवेज रिडियेशन जब किसी मालेकूल के उपर डालेंगे तो मालेकूल इस सपीड से रूटेट करना शुरू कर देगा यह मालेकूल की सपीड है अच्छा एक बड़ी इंपॉर्टेंट इंट्रस्टिंग बाद यहां पर आई है एक मालेकूल जो स्टेशनरी है आप उसको कुछ इनर्जी पर वाइड करेंगे कितनी इनर्जी इतनी इनर्जी देंगे को इतनी सपीड से रूटेट करना शुरू कर लेक्रो मगनेटिक रिडिएशन का क्वों सा री जिए समय होव हैं माईक्रो भि आप यहां से यहां चाहते हैं आपको यहां यहां आप जाना कुछ इनर्जी पर वाइड करना तो एक यह मालेकूल की फ्यूंश यह करता है नि इससारी की सारी उनर्जी है मायक्रो एफ तो स्पोज एक मालीकूल जो है, वो जम्प करता है J is equal to 0 से J is equal to 1 में स्पोज आपके पास एक मालीकूल यह आप इनर्ज ही का डिफरेंस निकालना चाहते हैं? कितने इनर्जी का लिए आपको निगालना पड़ेगा जहां पे गया है वहां इनर्जी कितनी है माइनस जहां से गया है वहां कितनी इनर्जी जे इसकुल तो पन की इनर्जी कितनी होती टू बी ये इताथ गुल्ट 0 की इनरजी की है? 0B, 2B, मा इनस 0B, 2B तो अगर एक मालίकूल यह स्पोस H-C-L का मालिकूल है H-C-L का स्पोस मालिकूल है आप उसको यहां से यहां बेजना चाते हैं तो आपको 2B इनरजी प्रवाइड गरना पुरीगा यह इनर्जी है यह इनर्जी ही है आपको पता है बी की वैल्यों क्या है जी आप उसको पहले रोटेशनल लेवल में बेजना चाहते हैं तो आप लोग उसको क्या इनर्जी प्रवाइड करेंगे तो मल्टिप्लाइड प्रवाइड वो क्या बनेगा 3.6 3.6 सेंटीमीटर इनवर्स लेकिन इनर्जी सेंटीमीटर इनवर्स में तो नहीं होती है यह इनर्जी जूल में आप इसको एच से मल्टिप्लाइड करेंगे एच से मल्टिप्लाइड करेंगे तो आपके पास फरीक्वंसी आएगे अगर आप लोग एच से मल्टिप्लाइड करेंगे तो आपके पास जूल में इनर्जी आएगे 3.6 मल्टिप्लाइड वाई एच सी अब यह याद रखेंगे आप लोग यह याद रखेंगे यह एम से क्यूज में मैं जो भी को पेपर वगारा लूंग उसमें यह दे सकता हूँ कि अगर इनर्जी जो हो जूल में दी गई हो तो सैंटीमीटर इनवर्स में कैसे करते हैं करते हैं एच सी डिवाइड करुक्श हुद है अगर आपे पास सेंटी मिटर में डी गई है स्पी से मवाइन धूल में है तो प्नरय केंगे है लेकिन अफ़ सिर्ट और करें तो प्लेंग्स से और सीसे आपके पास जूल में कुछ लग्र जाएगी जूब में जो वह टी 얘기를 हो वह आप प्रुवाइड करेंगे मालीकूल स्टेशनरी से पहने रूटेशनल लेवल में रूटेट करना शुरू कर देगा जिसकी हमने निकाली है कि उसकी इनर्जी कुछ नहीं चाहिए यह और यह इनर्जी माइक्रोवेव रीजन के अंदर जो है वह फाल करेंगे बात की क्रेक्ष करेंगे यह इस रही नगी जाहिए इस फॉर बी और यह और यह जो है किसी भी मालीकूल के लिए कौंस्ट्टेंट है कार्बन मौनोक्जाइड के इसकी वेल्यों कितनी है वनपॉइंट और एचल के लिसके विए वनपॉइंट एक और अ बार क्रें को यहां कि अद्धितल कि एक जी से से मेल्टिप्लाई करें तो जूल में इनर्जी आ जाएगी जो आप लूगे विए बताएगी एक माले कुल, जे जकुल फूमने जाने के लिए इनर्जी चाहिए लेकिन हम एक जैनरल फार्मूला बना लेते हैं कि एक वारी पूर्ज यह वह तो ये से जेसे में जाना चाहता है ये से जे कुल मी जाना चाहता तूर कि अदरह इ lithium यह से जो हम सबसे पहले क्या तरहें कि यह आपके पास है आप पैस्ट इंट फॉस इसे ॐ प्लस बन पूट करें तो आप लूबें के पास क्या कुछ आएगा जा ने जुक्ष पर जिसमें जा रहा है उसकी इनर्जी काल्पूलेट करनी है और जे प्लस वन में आप इस जे की जिएगा भी जे प्लस वन पूट करें तो आपके पास बनगा तोटल j फलस टू बन दिया जिस में जा रहा है उसकी नर्दी इफ जहां से जा रहा है उसकी नर्दी कितनी है मैंसे जा रहा है इसमेंस करें प्लस तू से मल्टिप्लाइक करें आपके पास आगया जे स्कैर प्लस ट्री जे प्लस टू माइनस यहां पे बी जे जे प्लस वाने आप सु कंसल कर तो यह फार्मूला आपके पास यह फार्मूला अब आपको दुबारा से कल्कूलेशन करने की जुरूत नहीं है यह फार्मूला कैसे लगाएंगे मैं आप लोगे फार्मूले को अपलाई करना सिखाता हूं यह आपके पास यह फार्मूला है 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 यह फार करती चाहिए 0 से 1 में जाने के लिए, यहां पर यह जो प्रशुख पूपस डूंसे तून सभर सब्सक्रण, प्रशुख उम आ प लिए 2 में 24 बहुत भूम अब अगर आप लोग फाइंड करना चाहते हैं कि एक माली टूल जेज कुल टू टू से जेज कुल टू टू में जा रहे हैं तो कैसे फाइंड करें यहां टू पुट करें आप चाहते हैं कि 3 से 4 में जाते हुए कितनी इनर्जी चाहिए यह आप करेंगे यहां 3 पुट करेंगे एक और बड़ी इंपोर्टन बाद में आप लोगों को बताना चाहता हूं जो एल्ग्टॉन्क इनर्जी लेफल होते हैं उसमें मालेकूल जो है जेज कुल टू 0 से जेज कुल टू में जा सकता है या इधर से इधर जा सकता है जो रूटेशनल इनर्जी लेफल है इन में जो मालेकूल है यहां है वापस आते हो ऊपर जाते हुए एक इक स्टेप नीचे आते हुए जब मलेकुल ऊपर जा रहा होता है तो हम कह देहिए डेलिटा या की वैलिव प्लस वन है कि हायर लेवल में से लोवर को माइनिस करते हैं अब एक मालेकुल बान से जीरो में आ रहा है तो डेल्ट 아 funds.urlけて नीची आरहाओ रहा है तुने कोई क्वेशन आप लोग मोगीहा है सर्जी यह जो मानी क्यूलultur वो एक लेवल में सी दूसरे लेवल में जाता है तो डायरेक्ट सबों पहले से तीसरे में क्यों निए जा सकता है हां यह जो है चरोडिंगर वेव एक्वेशन च ब्सांव की है चणर गर ने इसमें लेक्शन रूल है कि मालेकूल जो है 2 कि मालेकूल जो है वो डेलटा जुदा प्लस वाऌने पालु करेगा इस रोडिंगर ने साल करते हुए ये कंडिशन रखी है उस बेस पर ये आपके पास जो फार्मूले है वो इसी बेस पर आप लोग ड्राइव करते हैं ठीक है जी? सर अज वाला लेक्चर बेटे प्लीज अच्छा ठीक है बेटे तो मैं अज सर अच्छा करे देगा इस पर आदे की है विशाला करेंगी इस अच्छाू सर आपड़ बेड़ के इस अच्छा पर किया था लेकिन सेंड निए था प्रिस वह सेंड कर दे क्यों संड कर्दों नहीं कर सकते